Hello guys, this is Vishal Patwari and welcome to Minus Plus Academy. So ये Video Lecture है Tezpur University Entrance Exam का, Mathematics का Solved paper 2019 का। सो ऑलरेडी फर्स्ट Lecture हम अपलोड किया हुआ है, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और फर्स्ट Lecture में हम ओनली 12 क्वेश्चन ही करवाया था, ऑलमोस्ट 12 क्वेश्चन करवाया था। तो आगे का जो बचा कुचा क्वेश्चन है वो सेकंड Lecture में एंड थर्ड Lecture में, ये दो में कवर करेगा। तो सेकंड Lecture में हम लोग कंटिन्यू करते हैं। तो कंटिन्यू करने से बता देता हूँ कि पेपर में 60 क्वेश्चन होता है और हर एक क्वेश्चन में एक मार्क होता है, 2 घंटा का टाइम देता है और नेगेटिव मार्किंग 0.25 है, that means 1/4 negative marking है। सो चलो हम लोग कंटिन्यू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 एंड क्वेश्चन नंबर 2 ये ऑलरेडी हम फर्स्ट Lecture में करवा चुका है। तो क्वेश्चन नंबर 3 से कंटिन्यू करता है। देखो क्वेश्चन नंबर 3 में क्या बोला है, that A be a 3 cross 3 matrix with determinant of A equal to 0. तो हम लोग को determinant of A, sorry, हम लोग determinant of A equal to 0 given है, ये हम लोग गिवन है। अब पूछ रहा है which of the following is not a possible value for the rank A. तो I guess rank A निकालने आता ही है। रैंक ए कैसे निकालता है, सपोज हम पकड़ लेते हैं A equal to, uh, 1 2 3 4 2 1 0 0 0। तो इसका रैंक क्या है, इसका रैंक होगा 2। क्यों होगा? क्योंकि इसमें दो नॉन जीरो रोज है, क्योंकि इसमें दो टू नॉन जीरो रो है। तो जब भी किसी मैट्रिक्स में उसको जब हम लोग इक्विवेलेंट फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं, कन्वर्ट करने के बाद अगर उसमें दो नॉन, मतलब जो नॉन जीरो रोज है हम लोग काउंट करेगा तो number of non zero rows will give us the rank of the matrix. तो हम लोग बस यही देखेगा, तो नम-, ये देखेगा कि number of non zero rows कितना है। और तुम देख सकते हो ये जो हम एग्जाम्पल लिखा इसका डिटर्मिनेंट भी जीरो होता ही है। इस एग्जाम्पल में इसका डिटर्मिनेंट जीरो है और सिंस इसका डिटर्मिनेंट जीरो है तो हम लोग को पता चल गया rank of A equal to 2 होता है। तो that means 2 is the possible value for rank. पर क्वेश्चन में क्या पूछा था, which of the following is not the possible value, मतलब क्या नहीं हो सकता। तो ऑब्वियस बात है, अगर हम एक और एग्जाम्पल लें, जैसे सपोज इस बार इसको काट के हम यहाँ भी जीरो देता है, 0 0 0, ये एक और एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ, यहाँ 0 दे दिया हम। अब तुम देख सकते हैं इस बार हम, इस बार number of non zero row कितना है, इस बार number of non zero row है ओनली 1, ये एक ही है। सो इस बार क्या होगा, रैंक ऑफ ए जस्ट 1 होगा। तो तुम देख सकता है रैंक ऑफ ए 1 हो सकता है और यहाँ पे भी determinant of A equal to 0 ही हो रहा है because एक रो पूरा का पूरा कंप्लीटली 0 है। फिर क्या पता हम कंप्लीटली 0 ले लेते, देखो Zero zero zero, and obviously इसका डिटर्मिनेंट जीरो है और तो इसका रैंक भी जीरो है, इसका रैंक भी जीरो है। तो दैट मीन्स हम देखा कि जब भी डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो हो रहा है, हम तीन एग्जाम्पल लिया जिसमें उसका रैंक जीरो वन एंड टू हो रहा है। That means zero one two are the possible values. तो जो पॉसिबल वैल्यू नहीं है वो है डी, यानी कि रैंक थ्री। क्यों नहीं है? क्योंकि इसका डिटर्मिनेंट तुम एक ले लो one two three, three two one, one one one. तुम ऑब्जर्व करेगा इसका determinant is not equal to zero और इसका रैंक, इसका रैंक हम लोग का थ्री है। तो रैंक थ्री और इसका डिटर्मिनेंट जीरो नहीं है, पर क्वेश्चन में क्या बोला, डिटर्मिनेंट जीरो होना चाहिए। That's why option D is not the correct answer. So next continue करता है, क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या बोला, Mohan and Naveen carry a ten metre long uniform rod of weight thirty five K G. तो एक रॉड बना देता हूँ, सपोज ये मेरा रॉड है, थोड़ा सेट करा, ये मेरा रॉड है। Mohan shoulders the rod at one metre from one end. चलो ठीक है, ये पॉइंट हम मान लेते हैं मोहन का। तो ऑब्वियसली ये डिस्टेंस कितना है, वन मीटर है। And Naveen does at two metre, तो सपोज हम यहाँ मान लेते हैं नवीन, तो ऑब्वियसली मेरा ये जो डिस्टेंस है ये टू मीटर है, क्योंकि इस एंड से दो मीटर आगे, इस एंड से वन मीटर है। अब क्या बोला है, what will be the load on Mohan shoulder. तो मोहन के शोल्डर में कितना लोड पड़ेगा, तो क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है, क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है कि ये मेरा टेन मीटर लंबा है और इसका वेट थर्टी फाइव के जी है। तो हम मान लेते हैं लेट मोहन का पास लोड है कितना, लेट मोहन के पास है एक्स के जी। तो ऑब्वियसली अगर एक्स के जी है तो वेट फोर्स डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, वेट फोर्स डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है। सिमिलरली अगर मोहन के पास एक्स है तो नवीन के पास कितना बचा, thirty five minus x, because total तो थर्टी फाइव के जी था, तो ये भी डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है। अब अगर तुम लोग मोमेंट पढ़ा है तो मोमेंट क्या था, moment is mass force into perpendicular distance. Moment का फॉर्मूला था फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और सिंस ये इक्विलिब्रियम में है तो इसका moment about centre, इसका moment about centre will be equal, इसका moment about centre will be equal. तो मोमेंट क्या था, force into perpendicular distance. Suppose इसको हम ओ नाम दे देते हैं, तो तुम देखेगा इसका moment about centre is equal, हाँ क्योंकि इक्विलिब्रियम है। तो पहले हम इसका इस वेट का देखते हैं, ये डब्ल्यू वेट जिसको हम लोग एक्स के जी माना था, इसको एक्स के जी माना था, तो इसका मोमेंट देखता है। तो तुम देखिएगा अगर इस साइड का मोमेंट लेगा तो फोर्स यानी कि x K G into obviously weight is also a force, okay, अगर जी मल्टीप्लाई करें तो x into perpendicular distance, obviously force का डायरेक्शन इस तरफ है तो हम लोग का परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये होगा, ये हम लोग का परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। अब तुम देखो टोटल टेन मीटर है, अबाउट सेंटर दिख रहा है, मतलब ये मेरा क्या होगा फाइव मीटर, कलर चेंज करता है, ये मेरा क्या होगा फाइव मीटर। अगर ये फाइव मीटर है, ऑलरेडी ये वन मीटर था, तो ये कितना होने वाला है ऑब्वियसली फोर मीटर। तो मेरा जो डिस्टेंस है वो फोर मीटर है, मतलब x into four will be equal to, will be equal to, इस तरफ से देखो ऑब्वियसली टेन मीटर है तो ये भी फाइव मीटर होगा, और फाइव मीटर से ये टू मीटर चला गया, अगर ये टू मीटर चला गया तो बचा कितना, ये थ्री मीटर। तो ये मेरा परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इस फोर्स पे, और यहाँ पे कितना है thirty five minus six, that means thirty five minus x into three metre. तो फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस लिया, अब बस इसको कैलकुलेट करना है। तो क्या होगा देखो four x equal to three five जा फिफ्टीन, थ्री थ्री जा nine, ten, hundred and five minus three x, which means seven x equal to one zero five, which means x equal to one zero five by seven. अब कैलकुलेट करके देखो कितना होता है, सेवन वन सेवन थर्टी फाइव, सेवन फाइव जो thirty five, that means x equal to fifteen. तो तुम्हारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा फिफ्टीन। इसका डी था और इसका बी है, that means fifteen K G load है मोहन का ऊपर। आई थिंक क्लियर होगा, इसमें मोमेंट का यूज़ हुआ है। अगर मोमेंट का बारे में नहीं आता है तो ऑब्वियसली गूगल सर्च करो, या तुम लोगों को मिला ऑलरेडी फिफ्थ या सिक्स में मिला है तो वहाँ पढ़ लो। मोमेंट का फॉर्मूला होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, हम उतना डिटेल्स नहीं जाएगा पूरा क्योंकि बहुत ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है। ओके, सो इसके बाद फाइव नंबर भी हम Lecture1 में करवा चुका है। नेक्स्ट हो क्वेश्चन नंबर सेवन। ऑब्वियसली क्वेश्चन नंबर सिक्स भी अगर तुम देखेगा, हम पहला Lecture में क्वेश्चन नंबर सिक्स भी करवाया है। सो क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। सो क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, which of the following sets of vectors in R cube is linearly dependent. तो जब भी लीनियरली डिपेंडेंट का सवाल पूछ रहा है तो आई थिंक तुम लोग डेफिनेशन पढ़ा ही होगा, what is linearly dependent and independent. So हम डेफिनेशन पे उतना नहीं जाएगा, अगर नहीं आता है तो आई थिंक बुक खोल के एक बार देख लो, बिकॉज बहुत बेसिक सा चीज़ है ये। सो, सीधा बोलेगा, अगर हम एक एग्जांपल लेते हैं, अगर v one, v two and v three are linearly dependent, then we can say that any one vector, let's say v3, can be written as alpha 1 v1 plus alpha two V two, मतलब हम लोग वी थ्री को वी वन या वी टू का लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख सकेगा। किसी भी एक वेक्टर को बाकी बचा हुआ दो वेक्टर का लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख सकता है अगर वो लीनियरली डिपेंडेंट है। और अगर इंडिपेंडेंट है तो हम लोग ऑब्वियसली बाय डेफिनेशन क्या प्रूफ करना पड़ता है, देखिए हम बता रहे हैं कि suppose V one V one V one comma V two comma V three ये तीन वेक्टर है, तो हम लोग को पकड़ना पड़ेगा alpha one V one plus alpha two V two plus alpha three V three equal to zero पकड़ लेगा। और हम लोग को दिखाना पड़ेगा कि both alpha one equal to alpha two equal to alpha three zero है, तभी हम बोल सकेंगे ये लीनियरली इंडिपेंडेंट है, तभी हम बोल सकेगा लीनियरली इंडिपेंडेंट है। और अगर कोई भी एक अल्फा वन मिल गया या अल्फा टू मिल गया जो नॉट इक्वल टू जीरो है, दैट मीन्स लीनियरली डिपेंडेंट है। बट इस क्वेश्चन में ट्रिक क्या है जो तुमको इतना चेक करने का ज़रूरत है ही नहीं। इस क्वेश्चन में ट्रिक क्या है जिसमें एकदम भी चेक नहीं करना है। क्यों? क्योंकि बेसिक सा पढ़ाई होगा कि जिस भी सेट में जीरो वेक्टर होता है वो वेक्टर हमेशा लीनियरली डिपेंडेंट होता है। क्यों? क्योंकि जीरो वेक्टर को हम लोग कैसे भी जनरेट कर सकता है, जीरो वेक्टर को किसी भी वेक्टर से जनरेट कर सकता है। तो जिस भी वेक्टर में अगर जीरो वेक्टर है, जिस भी सबसेट में जीरो वेक्टर है, वो हमेशा लीनियरली डिपेंडेंट ही होगा। अगर लीनियरली इंडिपेंडेंट होना है तो तुमको उसमें देखना पड़ेगा जिसमें जीरो नहीं है। You should make sure that उसमें जीरो नहीं होना चाहिए। सो हमेशा याद रखना कि लीनियरली डिपेंडेंट वेक्टर में हमेशा जीरो होता है, या मतलब है, मतलब होता ही है, होता मतलब ऐसा नहीं बोला जी अगर V one and V two is linearly dependent that doesn't mean J we one zero है या वी टू जीरो है, पर हम ये बोल रहे हैं अगर उसमें जीरो है तो वो लीनियरली डिपेंडेंट है, ये कंफर्म है। तो सिंस यहाँ पे तुम देख सकते हो ऑप्शन बी में, जे ऑप्शन बी में डायरेक्टली हमको दिखा है यहाँ जीरो है, तो डेफिनेटली यही मेरा लीनियरली डिपेंडेंट होना पड़ेगा, यही मेरा लीनियरली डिपेंडेंट होना पड़ेगा। और इसको अगर प्रूफ भी देखना चाहता है तो प्रूफ कुछ खास ऐसा होगा, हम दिखाई देता है एक्चुअली, इसका प्रूफ सिंपल है, क्यों जीरो होने से लीनियरली डिपेंडेंट होता है। तुम देखो, हम मान लेते हैं alpha one into V one plus alpha two into V two plus alpha three into V three equal to zero. Alpha V one V two V three क्या है, ये मेरा वी वन है, ये मेरा वी टू है, ये मेरा वी थ्री है। तो ये जो भी हो हमको फ़र्क नहीं पड़ता, पर हमको मालूम है वी वन जीरो है, तो हम क्या लिख सकते हैं alpha one into zero plus something जो है, है हम इस पर जाएगा ही नहीं। पर तुम देख सकते हैं सिंस अल्फा वन इंटू जीरो है तो इसमें तुम अल्फा वन का वैल्यू कुछ भी ले सकता है, लाइक वन, क्योंकि वन इंटू जीरो जीरो ही होगा, या टू ले सकता है, टू इंटू जीरो जीरो ही होगा, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। मतलब अल्फा वन कैन बी जीरो और it can be any non zero real number. तो सिंस हम लोग को अल्फा वन एक नॉन जीरो रियल नंबर मिल गया, हम क्या बोला था कि अगर alpha one not equal to zero होता है तो वो लीनियरली डिपेंडेंट होता है, एंड हेंस ये भी लीनियरली डिपेंडेंट है। पर ऑब्वियसली एग्जाम में सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, अगर तुमको ये पता है कि जीरो होने से वो लीनियरली डिपेंडेंट है। चेक करेगा बेकार का टाइम बर्बाद होगा, क्योंकि कितना चेक करेगा तुम।
सो सेवन का B is the right answer. Number eight देखिए,
तो क्वेश्चन नंबर एट क्या बोला, the necessary condition for non zero differential vector to have a constant direction is that. तो ये एक्चुअली एक थ्योरम ही है, ये एक्चुअली एक थ्योरम ही है जो मिला ये डिग्री में, और इसका डायरेक्ट आंसर ऑप्शन डी है, V cross D V D T equal to zero. Okay, so ये रहा थ्योरम, थ्योरम थ्री, ये ऑलरेडी मिला हुआ है। That necessary and sufficient condition for the vector function f, यहाँ पे वी दे दिया, to have a constant direction is f cross D F D T equal to zero रहा। और इसका प्रूफ यहाँ पे ऑलरेडी है, क्योंकि एफ को हम लोग लिख सकते हैं magnitude of f into f cap, फिर डिफरेंशिएट किया और ये करके निकाला। ये सिंपल कैलकुलेशन है, ये तुम लोग किया हुआ ऑलरेडी, ये समझ जाएगा। तो ये डायरेक्ट थ्योरम बेस्ड था, इसलिए मैं यहाँ पे थ्योरम दे दिया, पर ये ऑलरेडी क्लास में करवाया हुआ है, इसलिए थ्योरम एक्सप्लेन नहीं करा हम डिटेल्स में। सो, उसके बाद एक और क्वेश्चन है जो मे भी इस साल आ सकता है, जैसे कि क्या पता ये दे दे, the necessary and sufficient condition for a vector function f of a single variable t to have constant magnitude is f dot d f d t equal to zero. Maybe ये दे दे तो डॉट प्रोडक्ट इक्वल टू जीरो, तो कांस्टेंट मैग्नीट्यूड के लिए dot product zero and constant direction के लिए क्रॉस प्रोडक्ट जीरो। ओके, तो ये कुछ खास टफ नहीं था, ये डायरेक्ट थ्योरम बेस्ड था। तो एक्चुअली हम जब एग्जाम अटेम्प्ट किया था हमको ये याद ही था थ्योरम ऑलमोस्ट, कि ये थ्योरम बेस्ड था, तो ऑप्शन डी इसका। ओके,
तो गाइस क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, क्या बोला है, if a fair coin is tossed until head occurs, what is the average number of tails that precede the first head. तो एक्चुअली इसमें expected, expected of, expectation of x निकालने दिया हुआ है। सो <clears throat> देखो एक्चुअली बोला क्या है, क्या बोला, कॉइन को तब तक टॉस करना है जब तक कि <clears throat> हेड नहीं आ जाता। <clears throat> तो चांसेस क्या क्या है, जब पहला कॉइन टॉस किया और हमको पहला बार में हेड मिल गया तो वहीं पर रुक जाएगा। पर ऐसा भी हो सकता है जब हमको पहला बार में हेड ना मिले, हमको पहला बार में टेल मिला और सेकंड टाइम में हेड मिल गया, फिर रुक जाएगा। या फिर ऐसा भी हो सकता है जब पहला बार में टेल मिला, दूसरा बार में भी टेल मिला, फिर तीसरा बार में हेड आया। या फिर ऐसा भी हो सकता है पहला टॉस में है टेल, दूसरा टॉस में भी टेल, तीसरा टॉस में भी टेल एंड चौथा टॉस में हेड। तो ऐसे कंटिन्यू कर जाए करते रहेगा, हम लोग बोल नहीं सकेगा कि कब हेड आएगा कब नहीं आएगा। तो बस पूछ रहा है कि एवरेज नंबर में कितना टेल्स आ सकता है जो कि हेड को प्रीसीड करेगा, मतलब हेड का पहले कितना टेल आ सकता है। तो एक्चुअली ये एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स ही निकालना है। तो देखो हम ये रब कर रहे हैं, ये देखो, तो हम क्या लिख सकते हैं, अगर पहला बार में हेड आया मतलब क्या, आ, पहला बार में आएगा तो कोई कुछ नहीं है। अगर पहला बार में टेल आता है तो मतलब क्या बोलेगा, टेल एक बार टॉस किया वन, और सिंस पहला बार में टेल आया तो प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल आने का कितना आता है, वन बाई टू प्लस या फिर क्या हो सकता है, पहला दो बार टेल आया हो, मतलब पहला दो टॉस में, तो इसमें दो टॉस मतलब क्या, टू इंटू एक्स क्या है यहाँ पे, नंबर ऑफ टॉस, तो टू इंटू, और पी ऑफ एक्स क्या है, प्रोबेबिलिटी, दैट मीन्स इस बार दो बार टेल आया तो टेल का प्रोबेबिलिटी ऑफ होता है हाफ, बट सिंस दो बार टॉस किया हुआ है तो हाफ स्क्वायर। सिमिलरली तुम देखिएगा इस बार चांसेस इसका है, सॉरी इसका है, मतलब तीन बार टेल टॉस किया, मतलब नंबर ऑफ टाइम्स थ्री है, बट सिंस प्रोबेबिलिटी हाफ है तो हाफ पावर क्यूब, और ऐसे कंटिन्यू करते रहेगा। हम इसको रब कर रब, अब ये ऐसे कंटिन्यू होते रहे, <clears throat> होते रहेगा। देखो plus four into half power four plus dot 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 ऐसे जाते रहेगा। हमें काम करता है हाफ को पी मान लेता है, ओके स्मॉल पी, ताकि कैलकुलेशन आसान हो। तो ये क्या बनेगा, P plus two P square plus three P cube plus four P power four plus dot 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 dot. Okay, तो अब देखो <clears throat> तो यही मेरा क्या है, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स। अब हम क्या कर रहे हैं, हम सबसे पी कॉमन ले रहे हैं, वेट इसको कैलकुलेशन देख लेते हैं, कैलकुलेशन करना पड़ेगा इसको। आ, हाँ पी कॉमन लेता है, तो क्या बचेगा देखो, one plus two P plus three P square plus four P cube plus dot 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 dot, ये बचेगा। ओके फाइन। फिर सॉरी हम गलत किया एक सेकेंड। तो हम क्या करेगा, पहले रीअरेंज करेगा, हम क्या लिखेगा इसको, P plus P square plus P cube plus dot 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 P power N plus dot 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 जाते रहेगा। ओके, हम ऐसे अरेंज किया, पर तुम देखिएगा प्लस हम क्या किया, पी का पी आ गया। अब टू पी स्क्वायर से अगर ये पी स्क्वायर आ चुका तो फिर क्या बचा, सिर्फ सिर्फ पी स्क्वायर बचा, प्लस थ्री पी क्यूब से अगर पी क्यूब आ चुका तो क्या बचा, सिर्फ टू पी क्यूब बचा। अगेन फोर पी पावर फोर से पी पावर फोर आ चुका होगा तो क्या बचेगा, थ्री पी पावर फोर, और प्लस डॉट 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 ऐसे कंटिन्यू होते रहेगा। ओके, अब देखो ये मेरा जीपी फॉर्म कर रहा है, और सिंस पी यहाँ पे हाफ है तो मतलब common difference less than less than one है। सो इसका फॉर्मूला क्या होता है, A by one minus R, और यहाँ पे कॉमन डिफरेंस सिंस पी है तो आर का जगह हम पी लिख सकते हैं, एंड सिंस फर्स्ट टर्म भी यहाँ पे पी है तो ए का जगह भी हम पी लिख सकते हैं, इंटू सॉरी प्लस। अब इसमें से हम वापस पी कॉमन लेगा, देखो तो पी कॉमन लेते क्या बचेगा, P plus two P square plus three P cube plus dot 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 जाते रहेगा कंटिन्यू। बट P by one minus P plus P into, तुम ऑब्जर्व करेगा ये कुछ और नहीं मेरा एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स ही है। देखो हम दिखा रहे हैं, ये रहा मेरा ई एक्स क्या था, ये रहा, ये मेरा ई एक्स है, पर यही चीज़ मेरा कहाँ निकला है, देखो ये रहा सेम निकला। तो हम इसका जगह क्या कर सकता है, ई ऑफ एक्स रिप्लेस कर सकता है, रिप्लेस कर दिया। अब कुछ नहीं है, बस हाफ बैठाना है। Therefore E of x equal to is, so हम क्या करेंगे, इधर ले आता है तो E of x minus P E of x equal to P by one minus P, common ले लेता है तो ई ऑफ एक्स कॉमन लेने से क्या बचेगा, वन माइनस पी बचेगा equal to P by one minus P. अब देखो हम बैठा देते हैं P by one minus P whole square बचेगा। अब हम बैठा देगा half by one minus half whole square, क्यों, क्योंकि पी का वैल्यू हम हाफ लिया था, विच मीन्स हाफ बाय, देखो half by one minus half, half whole square equal to half, half by one by four, which means तुम अगर कैलकुलेट करेगा तो ये मिलेगा टू। तो यहाँ पता चलेगा एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स है टू, सो तुम्हारा फाइनल आंसर होगा यहाँ पे टू, दैट मीन्स ये तुम्हारा आंसर होगा टू। ये थोड़ा लंबा था, इस टाइप का सम्स यूजुअली हो सके तो लास्ट के लिए छोड़ दो, टाइम मिले तो पहले जो जो आता है और जो जो जल्दी होता है वही सम्स क्या करो एग्जाम में, एंट्रेंस एग्जाम में। ओके, तो देखो क्वेश्चन नंबर टेन करता है। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या बोला, given n plus one data pairs an interpolation is carried out at the beginning of the table using Newton forward and backward. Having used all the data points, results obtained are A and B respectively. Then which one is accurate? A is more accurate, B is more accurate. Accuracy depends on the data and A and B have the same accuracy. तो एक्चुअली हम बोलना चाहेगा, तुम देखो, हम्म, मेरा ऑप्शन होगा यहाँ पे ए इज एक्यूरेट। क्यों ए इज एक्यूरेट होगा हम बताते हैं। देखो हमको क्या बोला है, हमको निकालना है at the beginning of the table. मतलब सपोज हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, देखो हम ये टेबल ले रहे हैं जहाँ पे ये एक्स है, ये वाई है, हम दो हिस्सा में डिवाइड कर रहे हैं ये वाला पार्ट में। हाँ, तुम अगर ऑब्जर्व करेगा ये वाला जो पॉइंट्स है ये पॉइंट सीधा डिनोट करता है y equal to twice x line को, और ये वाला जो पॉइंट्स है ये डिनोट करता है y equal to x square line को। तो इसका ग्राफ कुछ करीब ऐसा दिखेगा, देखो इसका ग्राफ कुछ करीब ऐसा दिखेगा, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स हम ग्राफ बना लिया। अब हमको बोला suppose at x equal to 1.5 में हमको इंटरपोलेट करना है, तो 1.5 में कितना है, तो ऑब्वियसली तुम देखिएगा 1.5 कहाँ है, at the beginning of the table. कौन चिल्ला रहा है, at the beginning of the table. Hostel में सभी लोग पागल हो जाते हैं जब लाइट जाता है, तो कुछ वैसा ही हुआ है। तो देखो at the beginning of the table, तो 1.5 कहाँ है, 1 और 2 का बीच में ही है। तो करीब बनाने से देखो हम यहाँ बना देते हैं 1.5, 1.5, तो 1.5 में y का वैल्यू क्या होगा वो निकालना है। तो ऑब्वियसली तुम जब न्यूटन्स फॉरवर्ड फार्मूला यूज़ करेगा, तो न्यूटन्स फॉरवर्ड फार्मूला मतलब आगे का टेबल से यूज़ होगा, मतलब इसका यूज़ करता है। तो न्यूटन्स फॉरवर्ड फार्मूला यूज़ करने से सपोज हम बोल रहे हैं 1.5 ये रहा, तो ऑब्वियसली हमको 1.5 में यहाँ पे कोई वैल्यू दे देगा, और बाई इक्वेशन हमको मालूम है ये 3 होगा, तो हम फॉरवर्ड फार्मूला यूज़ करने से हमको 3 मिल जाएगा। तो यहाँ पे मेरा ए इक्वल टू 3 है, ओके। पर जब हम बैकवर्ड यूज़ करेगा तो बैकवर्ड के लिए मेरा बैकवर्ड वैल्यू, बैकवर्ड का वैल्यूज़ को ज़्यादा हम फोकस मैंने वो करेगा, ज़्यादा इंपॉर्टेंस देगा फॉर्मूला का हिसाब से। तो जब तुम बैकवर्ड का वैल्यूज़ को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देगा तो बैकवर्ड का वैल्यूज़ का हिसाब से ये कर्व है, और तुम जब 1.5 देखेगा तो ये कुछ करीब कर्व ऐसा दे देगा तुमको, ये कर्व तुमको कुछ ऐसा दे देगा, y equal to x square वाला फॉर्म का ही देगा, ये तुमको स्ट्रेट लाइन नहीं देगा, ये तुमको y equal to x square वाला ही कर्व देगा ऑलमोस्ट करीब करीब, जिसके कारण ये वैल्यू गलत आएगा या ऑलमोस्ट थोड़ा सा इधर उधर आएगा, मतलब बी का वैल्यू एक्यूरेट नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि हम निकाल रहे हैं फॉरवर्ड का वैल्यू यूजिंग बैकवर्ड, तो बैकवर्ड के लिए ये कर्व होना चाहिए था, बैकवर्ड के लिए कर्व ये था, तो ये कर्व होने की वजह से हमको ये कर्व मिलता इंटरपोलेट करने से, और इंटरपोलेट करने से अगर ये कर्व मिलता तो वैल्यू हमको गलत मिलता, क्यों एक्चुअल कर्व तो स्ट्रेट लाइन है, एक्चुअल कर्व एक स्ट्रेट लाइन है, पर जब हम इंटरपोलेट करेगा तो हमको ये कर्व मिलेगा। तो अगर इस, इस जगह देखा जाए तो एक्चुअली हमको ये कर्व, ये वाला कर्व मिलता अगर इंटरपोलेट करेगा तो, यूजिंग बैकवर्ड इंटरपोलेट करेगा तो। तो जब हम यहाँ पे 1.5 बैठाएगा तो इसका आपसे हिसाब से ये मेरा वैल्यू हुआ जो कि बी है, पर एक्चुअल होना चाहिए था ये जो कि ए है। तो obviously A is more accurate than B. Hope तुमको समझ में आया होगा ये, अगर नहीं आया है तो एक बार फिर से रिवाइंड करके देख लेना, एकदम सिंपल सा है, ओके। तो यहाँ पे option A, A is more accurate. Next हम लोग जाता है नंबर 12, बिकॉज 11 हम लोग ऑलरेडी कर चुका है, Lecture1 वाला वीडियो में 11 किया हुआ है। तो अगर नंबर 12 देखेगा तुम क्या बोला है, P and P plus three, ऐसा कितना पेयर्स ऑफ प्राइम एग्जिस्ट करता है जी, पी भी है और पी प्लस थ्री भी प्राइम है, ओके। तो पी भी प्राइम है, पी प्लस थ्री भी प्राइम है। सपोज पी इक्वल टू, तो पी प्लस थ्री क्या होगा, equal to two plus three which is five. तो obviously two and five are prime, तो एक पेयर तुमको मिल गया टू कोमा फाइव। उसके बाद हम लोग को मालूम है P is the only even prime number, बाकी सारा ऑड होता है। तो if, if P is odd then P plus three is odd plus odd,
which is even. तो मतलब कभी भी पी प्लस थ्री प्राइम होगा ही नहीं, क्योंकि वो इवन नंबर मिल गया और कोई भी इवन नंबर प्राइम नहीं होता एक्सेप्ट टू। सो ऐसा और कोई पेयर एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। That means only one pair. तो इसका ऑप्शन ए। आई थिंक अभी गुवाहाटी में तूफान आ रहा था, अब यहाँ पे शुरू हो गया। चलो कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन ए है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए। ओके,
तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखता है। थर्टीन देखो, थर्टीन में क्या बोला है, थर्टीन में बोला if the two pairs of lines x square minus two p x y minus y square equal to zero and x square minus two q x y minus y square okay equal to zero are such that each pair bisect the angle between the other pair. तो अगर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ा है, ये क्लास ट्वेल्व का भी है और डिग्री में भी ये मिला है एक्चुअली। आई ट्वेल्व का हमको याद नहीं है, पर डिग्री में ऑब्वियसली ये मिला है, फर्स्ट सेमेस्टर में मिला होगा, फर्स्ट या सेकेंड। तो अगर एक पेयर ऑफ इक्वेशन होता है a x square plus twice x y plus b y square equal to zero, अगर ये एक पेयर ऑफ इक्वेशन होता है तो इसका जो बाइसेक्टर का पेयर ऑफ इक्वेशन वो होता है वो कुछ ऐसा होता है, x square minus y square by a minus b equal to x y by h. ये होता है इसका बाइसेक्टर का इक्वेशन। ओके, तो यहाँ पे वही बोला, तो यहाँ पे भी ऑलरेडी देखो दो इक्वेशन के दिया हुआ है, क्या क्या दिया हुआ है, एक x square minus two p x y plus y square sorry minus y square equal to zero, और एक क्या दिया हुआ है, x square minus twice q x y minus y square equal to zero, कुछ ये दिया हुआ है। तो तुम देखो, हम मान लेते हैं ये मेरा, हम मान लेते हैं ये मेरा, सॉरी, हम मान लेते हैं ये मेरा पहला इक्वेशन है। ओके, तो कंपेयर करेगा तो क्या मिलेगा, ए इक्वल टू वन, फिर h equal to I guess minus p and b equal to minus one मिलेगा। अगर कंपेयर करेगा इस इक्वेशन को इससे कंपेयर किया तो हमको ये वैल्यू मिल गया, तो हम ये इक्वेशन निकाल सकते हैं, ऑब्वियसली निकाल सकते हैं। तो देखो फॉर्मूला क्या है, सबसे जब हम बैठाएगा ये इक्वेशन क्या होगा, x square minus y square by a minus b, मतलब one minus of minus one equal to x y by h यानी कि माइनस पी। तब सॉल्व करता है, जस्ट बैठाया हम इक्वेशन में, तो जब सॉल्व करेगा तो क्या मिलेगा, देखो x square minus y square by two equal to x y by minus p, और क्रॉस मल्टीप्लाई करने में मिलेगा, देखो क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करता, x square minus y square equal to two x y by p लिखता है और माइनस ऊपर लिख दिया हम, implies x square plus two x y by p minus y square equal to zero. तो ये मेरा निकला इक्वेशन।
तो मेरा ये निकला, पर एक्चुअल में है क्या, ये वाला है। तो कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि हमको इस इक्वेशन का बाइसेक्टर वाला इक्वेशन ये मिला, इस इक्वेशन का बाइसेक्टर इक्वेशन ये मिला, पर क्वेश्चन में ये गिवन है, तो मतलब दोनों सेम है, ये दोनों सेम है। तो जब कंपेयर करेगा तुम देखेगा, तुम बोलेगा कि one by P equal to minus Q, one by P equal to minus Q compare करने पे, और तुमको यहाँ से मिल जाएगा P Q equal to minus one. तो तुम देखिएगा मेरा सही ऑप्शन क्या है, P Q equal to minus one. तो ये ऑलमोस्ट ओके, ऑप्शन अगर देखेगा तो ऑप्शन के हिसाब से P Q equal to minus one which means P Q plus one equal to zero. So option के हिसाब से ऑप्शन बी है मेरा। ओके, तो option B is the right answer. तो ऑब्वियसली ये जस्ट इक्वेशन याद रखने वाला था, तो ये बाइसेक्टर इक्वेशन इस टाइप का क्वेश्चन यूजुअली आता है कॉमन क्वेश्चन से, तो ये इक्वेशन याद रखना तुम लोग ताकि लिख सकें। फटक से ऑप्शन में दे देता है, then the bisector equation of the following pair of equation is, चार ऑप्शन दे देगा, तो ऑब्वियसली ये फॉर्मूला यूज़ करके निकालना है। या कभी इसी तरह का कुछ और कंडीशन भी निकालने देता है, तो ये इसमें भी यही फॉर्मूला यूज़ होगा। तो ये दो याद रखना कि अगर ये एक इक्वेशन है, पेयर ऑफ इक्वेशन है, तो इसका बाइसेक्टर इक्वेशन ये होता है। एकदम सिंपल था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करता है। फोर्टीन में क्या बोला है, if f x is a quadratic polynomial such that f of zero equal to two and f dash zero equal to minus three and f double dash zero equal to four. Okay, तो सिंस डबल डिफरेंशिएशन तक एग्जिस्ट करता है तो हम मान लेते हैं let f of x equal to a x square plus b x plus c. तो यहाँ से एफ डैश एक्स क्या होगा, obviously two a x plus b, and f double dash x क्या होगा, which is I think two a. तो f double dash x two a मिल गया। तो बस अब कंपेयर करना, क्वेश्चन में क्या गिवन है, f double dash zero equal to four. तो अगर f double dash zero equal to four मतलब क्या, twice a equal to four, तो तुमको यहाँ से ए कितना मिल गया, ए इक्वल टू टू मिल गया। ओके, सेकंड क्या दिया हुआ है, f dash zero equal to minus three, तो f dash zero equal to minus three, तो एफ डैश जीरो मतलब क्या, twice a minus sorry twice a into x का वैल्यू जीरो है equal to minus three, sorry plus b equal to minus three. तो तुमको यहाँ से क्या मिलेगा, definitely b equal to minus three मिल जाएगा। तो तुमको ए का वैल्यू मिल गया, बी का भी मिल गया, तो बी का वैल्यू भी मिल गया, तो इजीली सी का वैल्यू मिल जाएगा। बस अब बैठा ना ऊपर। एफ एक्स कितना दिया हुआ क्वेश्चन में, f x f of zero equal to two दिया हुआ, तो f of zero equal to two मतलब क्या, zero plus zero plus c equal to two plus c equal to two. तो तुमको ए का वैल्यू मिल गया, बी का वैल्यू मिल गया, सी का वैल्यू मिल गया। तो एफ एक्स एक्चुअली है क्या, एफ एक्स है तुम्हारा Two x square minus three x plus two, ये मेरा एफ एक्स है। तो जैसे ही एफ एक्स मिल गया, तुमको निकालने क्या दिया, निकालने दिया integration minus one to one f x, integration minus one to one f x d x. तो जब तुम इंटीग्रेट करेगा क्या होगा, two x square minus three x plus two d x, obviously minus one to one. तो डायरेक्टली करता, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेगा। टू एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, two x cube by three, three x का क्या होता है, three x square by two, and two का क्या होता है, two x definitely plus two x, और ये माइनस वन टू वन। अब बस वैल्यू बैठा दो, निकल जाएगा। तो पहले वन बैठाता है, two by three minus three by two plus two minus minus one का होल क्यूब क्या होता है, माइनस वन होता है, तो ये minus two by three minus one का स्क्वायर वन ही होता है, तो minus three by two and two into minus one minus two. तो देखो क्या ऑब्जर्व करता है, two by three minus three by two plus two minus minus plus two by three minus minus plus three by two minus minus plus two. तो तुम देखिएगा three by two three by two cut गया, तो क्या बचा, two by three plus two by three ये होता है four by three, two plus two ये होता है फोर, तो जब एलसीएम लेगा ये बनेगा सिक्सटीन बाई थ्री। तो आई थिंक तुम्हारा ऑप्शन सही ऑप्शन है सिक्सटीन बाई थ्री। तो देखो सिक्सटीन बाई थ्री कहाँ है, ऑब्वियसली ऑप्शन डी, तो ऑप्शन है सिक्सटीन बाई थ्री। तो एकदम सिंपल था ये, जस्ट एफ एक्स का माने तुमको जस्ट एफ एक्स फंक्शन, फंक्शन पकड़ के करना था। ओके,
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं क्या बोला है। The parabola y square equal to four a x possesses one real asymptote, two real asymptotes, infinitely many and no real. तो इसका आंसर है नो रियल एसिम्प्टोट। क्यों हम बताता देखो। तो एसिम्प्टोट एक्चुअली है क्या है, एसिम्प्टोट है टेंजेंट एट इन्फिनिटी। एसिम्प्टोट कुछ नहीं है, at least it, it is a tangent at infinity और कुछ नहीं। तो it is a tangent at infinity. तो हम डिराइव करके दिखाता हूँ, बताएगा जो इसका टेंजेंट एक्चुअली टेंजेंट का इक्वेशन निकाल ही नहीं सकता हम लोग, एग्जिस्ट ही नहीं करता, हम वो दिखाएगा अभी इसमें प्रूफ करके। एक्चुअली मिला ही होगा डिग्री में, बस फिर भी फॉर कन्वीनियंस बता रहा है क्यों, वरना ये डायरेक्ट आंसर है नो रियल एसिम्प्टोट्स। सो देखो y square equal to four a x, तो डिराइव करेगा तो twice y, y dash equal to four a, so y dash equal to twice a by y. अब हम लोग को मालूम ही है parametric, parametric equation of parabola is a t square comma twice a t. So y dash at a t square comma twice a t क्या होगा, twice by twice a t, because just y का वैल्यू बैठा दिया ट्वाइस ए टी, और ये हमको मिलेगा वन बाई टी। ये एकदम सिंपल है। तो हम लोग को वाई डैश मिल गया, वाई डैश मतलब क्या, slope m equal to one by t मिल गया। ओके, तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होता है, y equal to m x plus c. तो स्लोप हम लोग अभी मिल गया था वन बाई टी, तो हम बैठा दिया वन बाई टी। देखो
One by t x plus c. अब at x equal to a t square y equal to twice a t हम क्या लिख सकते हैं, twice a t equal to one by t into a t square plus c. और तुम ऑब्जर्व करेगा ये टी टी कटा तो क्या बचेगा, twice a t equal to a t plus c, और तुमको यहाँ से मिल जाएगा सी इक्वल टू ए टी। तो देयरफॉर फाइनली तुम क्या बोल सकता है, इक्वेशन क्या है, y equal to one by t x plus a t. पर यहाँ पे ऑलरेडी टी है, हम लोग को टी हटाना पड़ेगा, तो हमको मालूम है asymptote at infinity, therefore when t tends to infinity तुम ऑब्जर्व करेगा y इक्वल टू इन्फिनिटी, मतलब तुम्हारा इक्वेशन ही नहीं निकला, y इक्वल टू इन्फिनिटी निकला, हेंस टेंजेंट का कोई इक्वेशन ही एग्जिस्ट नहीं करता। तो t इक्वल टू इन्फिनिटी में तुम्हारा टेंजेंट का एक इक्वेशन निकालना चाहिए x एंड y में, पर इक्वेशन ही नहीं, नहीं निकला, मतलब इसका कोई एसिम्प्टोट एग्जिस्ट ही नहीं करता actually, that's why no real asymptotes. तो एकदम सिंपल था ये, कुछ खास टफ था नहीं, तो इसका ऑप्शन डी है नो रियल एसिम्प्टोट्स। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नंबर 16 हम करवाई दिया Lecture 1 में। नंबर 17 देखते हैं। देखो 17 एकदम सिंपल है, इसको आई थिंक डेस्कार्ट्स रूल बोलता था, हमको एग्जैक्टली नाम याद नहीं है, डेस्कार्ट्स रूल ही बोलता है शायद इसको। तो ये निकालने के लिए क्या करना पड़ता है, देखो ऑलरेडी पॉलिनोमियल दिया हुआ है, हम मान लेते हैं let p x equal to x to the power eight minus four x to the power four minus three x cube minus one equal to zero. तो क्या बोला, let r and s denote the number of positive and negative. तो आर क्या है, positive, r positive roots and s negative roots. तो तुमको अगर देखना है नंबर ऑफ पॉजिटिव रूट्स कितना है, तो तुमको देखना पड़ेगा कि यहाँ पे साइन कितना बार चेंज हुआ है। साइन मतलब तुम देखो x to the power eight क्या है, पॉजिटिव, हम दूसरा कलर लेके दिखाता है, एक्स टू पावर एट क्या है, पॉजिटिव, उसके बाद वाला एक्स टू पावर फोर, तो ये पॉजिटिव था, ये निगेटिव बन गया। अब उसके बाद सारा निगेटिव ही है, उसके बाद सारा निगेटिव है, निगेटिव है, तो मतलब ये जस्ट एक बार चेंज हुआ, प्लस से माइनस, उसके बाद माइनस माइनस ही है। देखो x to the power eight positive, x to power four negative, cube negative, one negative, मतलब जब इस तरफ जा रहा था, हम वेरिएबल क्रॉस कर रहा था, तो जस्ट एक बार प्लस से माइनस हुआ, उसके बाद माइनस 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 ही है, तो हेंस ये एक बार साइन चेंज किया तो हम लोग बोलता है number of positive is positive roots is one. तो सिंस हम लोग को पता चल गया आर का वैल्यू वन है, तो या तो बस ऑप्शन बी या ऑप्शन सी हम लोग देख लेते हैं। अच्छा क्लियरली पता चल रहा है ऑप्शन सी होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आर इक्वल टू थ्री हम लोग का निकला ही नहीं कहीं पे, तो क्लियरली पता चल रहा है ऑप्शन सी ही होगा, पर हम फिर भी क्रॉस चेक कर देते हैं ऑप्शन सी क्यों होगा, एस का वैल्यू निकाल के। अब एस का वैल्यू कैसे निकालेगा, एस का वैल्यू निकालने के लिए हम लोग क्या करेगा, हम लोग पी ऑफ माइनस एक्स निकालेगा।
तो ये क्या रहेगा, x to the power eight minus four x to power four plus three x cube minus one. तो तुम देख सकता है कि ये क्या बना, x to the power eight minus four x to the power four plus three x cube minus one. हम जस्ट एक्स का जगह माइनस एक्स बैठाया। अब तुम देखो ये कितना बार चेंज हो रहा है, तो ये प्लस था, ये माइनस है, ये प्लस है, ये माइनस है। तो तुम देखो एक बार प्लस से माइनस किया, एक बार चेंज, फिर माइनस से प्लस किया, दो बार चेंज, फिर प्लस से माइनस किया, तीन बार चेंज। मतलब यहाँ पे साइन तीन बार चेंज। यहाँ पे ऊपर वाला में सिर्फ एक ही बार हुआ था, देखो प्लस से माइनस वन बार, उसका सारा माइनस है तो इसलिए वन रूट्स। पर यहाँ पे तीन बार चेंज हुआ तो मतलब एस का मैक्सिमम तीन रूट होगा, एस का मैक्सिमम मतलब एस का वैल्यू थ्री होगा। पर हमेशा याद रखना इसका मतलब ये नहीं कि तीन ही होगा, तीन से कम भी हो सकता है। तो रूल है अगर तीन से कम है तो तीन से नीचे जो होगा वो हमेशा टू से डिफर करेगा, तो या तो थ्री या तो three minus two equal to one, तो एस का वैल्यू होगा वन और थ्री। मतलब अगर कोई भी चीज़ का तुम्हारा अगर एस हो या आर हो, इसका वैल्यू अगर एन निकलता है तो इसका नीचे भी रूट्स हो सकता है, that means N minus two, फिर एन माइनस फोर, फिर एन माइनस सिक्स। तो हम लोग दो दो से डिफर करता है। कहने का मतलब है जैसे कि मैंने यहाँ पे एस का वैल्यू थ्री निकला तो थ्री भी हो सकता है या फिर थ्री माइनस टू भी हो सकता है। तो that's why S equal to one, S equal to one और थ्री। बाई चांस अगर मेरा S equal to suppose seven निकलता तो हम क्या लिखता, सेवन या फिर सेवन माइनस टू फाइव या फिर फाइव माइनस टू थ्री या फिर थ्री माइनस टू वन। तो ये सारा पॉसिबल हो सकता था। कहने का मतलब ये है तो जो भी निकलता है हम लोग हमेशा माइनस टू करता है, ऑब्वियसली मिनिमम तो वन या टू तक ही जाएगा। तो इससे क्लियरली पता चलता है, इसको डेस्कार्ट्स रूल बोलता जाता मुझे याद है, बस तुमको चेक करना चाहिए कितना बार साइन चेंज हुआ। तो इससे पता चल गया R equal to one and S equal to one और थ्री, यानी कि ऑप्शन, ऑप्शन सी। तो एकदम सिंपल था। ओके, इसको रब करा, डेस्कार्ट्स रूल ऑलरेडी पढ़ा ही होगा तुम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन देखो क्या बोला है, if a system A x equal to B of n linear equations having m number of variables has unique solution then rank of A by B is equal to. तो ये अगर तुम लोग पढ़ा है तो इसका भी आंसर ऑप्शन ए है इक्वल टू एन, ये डायरेक्ट आंसर ही है। पर क्यों है इसका हम एग्जांपल लेके एक्सप्लेन कर देता है। देखो suppose n equal to three and m equal to two है, that means number of equation three है मेरे पास and number of variable two है। तो दो एग्जाम्पल ले रहे हैं, नंबर ऑफ इक्वेशन थ्री एंड दो वेरिएबल एक्स एंड वाई, इसमें भी नंबर ऑफ इक्वेशन थ्री एंड दो वेरिएबल एक्स एंड वाई है। तो एग्जाम्पल वन एंड एग्जाम्पल टू। पहले वन देखते हैं। तो इसमें अगर मैट्रिक्स ए बनाएगा हम तो क्या होगा, मैट्रिक्स ए थ्री टू टू थ्री फोर वन, और जब ऑगमेंटेड बनाएगा तो बगल में बी वाला दे देगा, बी क्या है three four two, three four two. Obviously हम ये एज्यूम कर रहे हैं तुम लोगों को ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बनाना आता है। तो जब तुम इसका रैंक निकालने जाएगा तो तुम चलो इसमें हम रो एलिमिनेशन लगाता है तो तुम देखेगा कि इसको हम ऐसे लिख सकता है रो एलिमिनेशन लगा के three two three two three four, और इसको हम लिख सकते हैं zero minus minus five and eight minus six. इसमें हम क्या लगाया, इसमें हम लगाया R three is equal to R three minus two R two, ये हमने अप्लाई किया, इसको हम जीरो बना दिया। अब तुम ऑब्जर्व करेगा इसको हम और आगे नहीं बढ़ा सकता, हम मैंने इस पोर्शन को जीरो या इसको जीरो नहीं बना सकता। ऑब्वियसली इसको जीरो बना सकता है अगर तुम करेगा, पर तुम ऑब्जर्व करेगा कि एटलीस्ट इसमें वन नॉन जीरो रहेगा, इसमें at least one non zero रहेगा ही रहेगा। अगर हम आगे बढ़ता है तो अगर तुम इसको भी जीरो बना लो, कुछ भी कर लो, पर तुम देखेगा कि इसमें at least one non zero है। तो अगर इसमें at least one non zero मतलब क्या हम बोल सकता है, जस्ट ए वाला पोर्शन को देखिए, जस्ट ओनली ए वाला को, rank of A three because इसमें तीन नॉन जीरो रो है, and rank of A by B ये भी थ्री है, क्यों? क्योंकि पूरा एज ए मैट्रिक्स देखेगा ए बाई बी को भी, सॉरी ए बाई बी को भी, तो भी इसका भी मैट्रिक्स थ्री है, क्यों? रैंक थ्री है क्योंकि इसमें भी तीन नॉन जीरो है। हम फिर से रिपीट करा, जस्ट तुम ए मैट्रिक्स को देखेगा, ओनली ए मैट्रिक्स, तो मेरा ए मैट्रिक्स कौन सा है, ये वाला पार्ट ए मैट्रिक्स है, तो रैंक ऑफ ए भी थ्री है, क्यों? क्योंकि तीन नॉन जीरो रो है, and rank of A by B भी थ्री है, क्यों? क्योंकि तीन नॉन जीरो रोज है। तो जब rank of A equal to rank of A by B हो जाता है तो हम लोग यूनिक सोल्यूशन बोलता है। साथ ही साथ हाँ यूनिक सोल्यूशन बोलता है, क्यों? क्योंकि ये फुल है, मतलब इसमें एक भी रो नॉन जीरो नहीं है, जिसके कारण यूनिक सोल्यूशन होता है।
अगर, अगर यहाँ पे जीरो हो जाए तो क्या होगा? अभी तक हम लोग नॉन जीरो देखा, अगर जीरो हो जाए तो क्या होगा देखता है।
इसका एग्जाम्पल लेता है, सपोज इसमें मैट्रिक्स ए क्या होगा, three two two three four six three four two. अगर तुम लोग आता है तुम लोग ये स्किप कर सकता है। तो देखो इसमें अगर रो एलिमिनेशन, वो रो एलिमिनेशन प्रोसेस लगाएगा तुम देखेगा ये क्या होगा, three two three two three four, और हम माइनस करने पे ये जीरो, ये भी जीरो और ये माइनस सिक्स, और तुम देख सकता है इसमें।
तो तुम अगर ये ए मैट्रिक्स में देखेगा तो रैंक ऑफ ए क्या होगा, ऑब्वियसली टू होगा। क्यों? क्योंकि दो नॉन जीरो रो है, दो नॉन जीरो रो है। वहीं पे rank of Rank of A by B क्या होगा, थ्री होगा। क्यों? क्योंकि तीन नॉन जीरो रो है, तीन नॉन जीरो रो है। बट तुम जब इसको सॉल्व करने जाएगा तुम ऑब्जर्व करेगा कि इसका इक्वेशन कुछ ऐसा बनेगा, zero dot Z equal to minus six, कुछ ऐसा इक्वेशन बनेगा। एंड ऑब्वियस सा बात है, तुम जेड का वैल्यू कुछ भी बैठा लो ये कभी सेटिस्फाई नहीं करेगा, मतलब ऐसा कोई जेड का वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करता। मतलब इस केस में नो सोल्यूशन, इस केस में नो सोल्यूशन। सो ये बोल रहा है। और तुम और एक देखेगा, अगर तुम इसको भी जीरो बना देता और एक एग्जाम्पल लेके इसको भी जीरो बना देता है किसी तरह और एक एग्जाम्पल लेके, तो उस केस में तुमको मिलेगा इनफाइनाइट सॉल्यूशन, उस केस में मिलेगा इनफाइनाइट सॉल्यूशन। सो वही unique solution, no solution, infinite solution का एक कंडीशन है। तो कंडीशन कुछ ऐसा ही है जे rank of A equal to, अगर rank of A by B होता है then solution exist, and rank of A is less than rank of A by B हो तो नो सॉल्यूशन। अब सॉल्यूशन एग्जिस्ट में नो सॉल्यूशन तो बी वाला, आई मीन सॉरी, हाँ, तो सॉल्यूशन एग्जिस्ट में दो पार्ट आ गया, unique solution and infinite solution. तो यूनिक सॉल्यूशन होने के लिए इसको वो नंबर ऑफ इक्वेशन के बराबर होना पड़ेगा, नंबर ऑफ इक्वेशन के बराबर होना पड़ेगा, और इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए लेस देन एन होना पड़ेगा, इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए लेस देन एन होना पड़ेगा, एन को छोड़ के। सो, यही कंडीशन है। तो अगर ये कंडीशन ही तुम लोगों को याद है तो तुम सीधा छाप सकते हो, याद नहीं है तो एग्जाम्पल लेके कर सकता है, पर ये कंडीशन ही है, unique solution, no solution and infinite solution. So ये था यूनिक, ये इनफाइनाइट एंड ये नो सॉल्यूशन। तो इतना ही है, बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन।
A particle covers a linear path of length s in the forward journey with uniform velocity of 20 cm per second and retraces the same path with uniform velocity of 30 cm per second. तो देखो, suppose point A point B, ये बोला ये पॉइंट ए से पॉइंट बी तक ट्रेवल किया with 20 centimetre per second and return आया with 30 centimetre per second. तो what is the average velocity of the entire journey? तो सपोज हम मान लेते हैं ए बी डिस्टेंस जो है, ए बी डिस्टेंस वन है, वन वन मीटर, कुछ भी मान लो, एक्स मान लेता है, चलो एक्स है, A B equal to x centimetre, suppose A B equal to x centimetre है। तो एवरेज स्पीड कैसे निकालेगा? तो हम पहले देखिएगा टाइम कितना लगा जाते समय। तो जाते समय suppose T one time is equal to क्या आता है, डिस्टेंस बाय स्पीड। ओके, तो डिस्टेंस बाय स्पीड मतलब twenty by, sorry x by twenty, और आते समय टाइम लगेगा X by thirty, because आते समय स्पीड थर्टी है, तो जाने का टाइम टी वन है, आने का टाइम टी टू है, तो एवरेज, एवरेज स्पीड क्या होगा, speed is equal to distance by time, that means distance तो ऑब्वियसली कांस्टेंट है एक्स, और टाइम कितना लगा तुम्हारा, obviously total time T one plus T two, T one plus T two, तो बस बैठाना और कुछ नहीं, x by x by twenty plus x by thirty, which means x, x common लेगा तो one by twenty plus one by thirty है, तुम ऑब्जर्व करेगा एक्स एक्स कट गया, तो क्या बचा वन डिवाइडेड बाई नीचे एलसीएम सिक्सटी, तो ऊपर क्या होगा three plus two, which means three plus two होगा ना, हाँ, which means sixty by five, इसी को काटेगा तो आंसर आएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो मेरा आंसर होना चाहिए ट्वेल्व, सॉरी हमको पता चल गया हम गलत क्या किया, हम गलत किया कि ऑब्वियसली तो ये अप एंड डाउन जर्नी था, अगर ए बी गया तो वापस बी ए भी आया, तो total distance I guess two x होगा, आई गेस नहीं obviously total distance two x होगा, टोटल डिस्टेंस टू एक्स होगा। क्यों टू एक्स होगा, बिकॉज एवरेज स्पीड निकाल रहा है टोटल जर्नी का, और टोटल जर्नी कितना है, पहले ए बी गया फिर वापस बी ए आया, तो x plus x two x, so obviously two x, so obviously two x two, तो two into which means twenty four, तो तुम्हारा आंसर आना चाहिए ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड। और तुम देखिएगा option A is the right answer, twenty four centimetre per second. Okay, तो यही तुम्हारा सही आंसर है। तो बहुत इजी सम है, देखना, और नहीं समझाओ तो रिवाइंड कर लेना। और अगर यहाँ पे कोई भी आंसर तुम लोगों को लगाओ जो हम रॉन्ग बोला है, तो तुम लोग हमको मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप में, कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो अगर कुछ भी लगता है जब हम गलती से रॉन्ग बोल दिया या कुछ बोला, तुम लोग व्हाट्सएप में मैसेज कर सकता है, हमको करेक्ट कर, करवा सकता है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी हम लेक्चर वन में ऑलरेडी दे चुका है।
तो अगर ये समझ में आया तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो एंड थैंक यू।